हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी what I eat in a day. तो सुबह मॉर्निंग में उठते ही खाली पेट में थोड़ा सा पानी पीती हूँ, उसके बाद अंगड़ाई लेते हुए अपने किचन की ओर जाती हूँ और जाते ही मैं अपने लिए थोड़ा सा गुनगुना पानी रेडी करती हूँ, थोड़ा सा ड्राई फ्रूट ले लेती हूँ। ड्राई फ्रूट वैसे तो भिगो के खाना चाहिए, पर आजकल मुझे मन नहीं करता है तो मैं ऐसे ही नॉर्मली ले लेती हूँ। और ड्राई फ्रूट और गर्म पानी आपके लिए बहुत अच्छा होता है, मतलब ओवरऑल हेल्थ, स्किन, सारी चीज़ के लिए। तो आप रेगुलरिटी के साथ अगर मेंटेन करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, आपको रिजल्ट भी शो होगा। तो मैं हर मॉर्निंग मेरा यही रूटीन रहता है और मैं लेती हूँ, पर बीच बीच में चेंज भी होता है। फ्रेश होने के बाद मैं किचन में आ गई हूँ और आज मैं बनाऊंगी मेरा फेवरेट पैन केक। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और ये मैं घर पे लेके रखती हूँ पैकेट, जब मुझे दिल करता है तो मैं बना के खा लेती हूँ। सिंपल भी है बनाना, सिर्फ दूध और थोड़ा सा ऑयल ऐड करो, बैटर बन जाता है। उसके बाद थोड़ा सा घी, बटर या फिर जो वाइट ऑयल होता है या फिर ऑलिव ऑयल से आप यूज़ कर सकते हो। बस आपका पैन केक रेडी हो गया, रेडी हो गया है। दो बड़ा बना है, एक छोटू सा बना है। और इसके साथ आप कोई भी फ्रूट ले सकते हो। मैं तो ज़्यादातर बनाना लेती हूँ क्योंकि पैन केक के साथ मुझे इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। सो, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा हनी दे दूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा यम यम लगेगा। उसके बाद थोड़ा सा मैं ड्राई फ्रूट ऐड करूँगी और थोड़ा सा मतलब यम्मी बनाने के लिए थोड़ा सा मैं चॉकलेट सिरप भी ऐड कर लूँगी। पैन केक ना मेरा फेवरेट है, काश मुझे रोज़ बना के कोई खिलाता, पर खुद को ही बनाना होता है तो मैं इसलिए मैं कभी-कभी बना लेती हूँ। सो ये रहा मेरा Breakfast रेडी। चलो अब खा के मैं बताती हूँ कि बना कैसे है, जो इतना मेहनत किया मैंने। सो, अपना तारीफ़ मैं क्या ही करूँ गाइस, बहुत ही यम्मी बना था। आप लोग भी टेस्ट करके देखना, बहुत ही यम है, बहुत ही ईजी, झटपट बन जाता है। तो Breakfast करने के बाद मैं टॉम बाबू को ग्रूमिंग कर रही हूँ, क्योंकि आपके घर पे अगर कोई भी पेट हो आपको बहुत ज़्यादा ये सारी चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है। तो सुबह सुबह मैं ग्रूमिंग कर लेती हूँ, खास करके पर्शियन कट हो तो। उसके बाद मैं आ गई हूँ जिम में, क्योंकि सुबह सुबह वर्कआउट करने का मज़ा ही अलग है। और आज मेरा लेग डे था और ओवरऑल हेल्थ के लिए आपको वर्कआउट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और मेरा तो फेवरेट है वर्कआउट करना। जिम से आने के बाद फटाफट फ्रेश हो गई और खाना बनाने में लग गई। बारह तो बज चुका है, डेढ़ से दो बजे के बीच में मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगती है, तब तक तो लंच बन जाना चाहिए। खाना बनाने का शौक़ मुझे बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जब मैं हॉस्टल और पीजी में रहती थी तो गाइज़ मैं तब खुद से खाना बना के खाती थी एंड मैं खुद ओनली नहीं थी, और भी मेरे जितने सारे रूममेट थे सारे लोग ही खाना बना के खाते थे। तो वहाँ से मेरा आदत पड़ चुकी है और अब तो अच्छा भी लगता है मुझे खाना बनाना। सो, मेरा सब्ज़ी रेडी हो गई। ये प्रॉन का सब्ज़ी था और अब मैं दाल में तड़का मारूंगी अपने कड़ी पत्ता से। कड़ी पत्ता ज़्यादा तो नहीं है पर जितना है काम तो चल ही जाएगा। गाइस, दाल में कड़ी पत्ता किस किस को पसंद है कमेंट में ज़रूर बताना, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है, I love it. एक घंटे में मैंने अपना लंच बना लिया था, उसके बाद मैं नहाने चली गई थी। अब मेरा टाइम हो गया है लंच का, एग्जैक्ट दो बज रहा है, बहुत ज़्यादा भूख भी लगी है। तो ये रहा मेरा लंच, सिंपल सा थोड़ा सा राइस लिया, थोड़ा सा दाल और थोड़ा सा प्रॉन का सब्ज़ी और थोड़ा सा मैंने खीरा ले लिया है। कभी मैं टोमेटो भी ले लेती हूँ, जैसा मेरा घर पे अवेलेबल रहता है। और अभी मैं ऐड करूँगी गोंधराज नींबू, ये बहुत ज़्यादा यम लगता है दाल के साथ। आप लोगों को किस किस को पसंद है, कौन कौन ऐसा खाता है, ज़रूर कमेंट करके बताना। और खाते खाते ना मेरा पता नहीं ऐसा आदत क्यों पड़ गया है कि खाते खाते मुझे कुछ ना कुछ दिखना होता है, तो मैं खाते खाते ना के ड्रामा देख लेती हूँ नेटफ्लिक्स में। गाइज़, आप लोगों को अगर वेट लॉस करना होगा, आप लोगों को वेट गेन करना होगा या फिर मैनेज करना होगा तो GHAR KA KHANA ही खाओ, बाहर का खाना मत खाओ। और ऐसा कुछ डाइट नहीं है, आपको जो भी खा रहे हो ना आप एक बैलेंस के साथ खाओ, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। अभी तो मैं वेट लॉस में नहीं हूँ ना मैं ज़्यादा गेन करने में हूँ, अभी मैं मैनेज में हूँ कि मैं अपने वेट को मैनेज करती हूँ। तो मैं यही सारे सिंपल सिंपल खाना बना के खाती हूँ और मेरा वेट ऐसे ही दो साल से ऐसे ही मेंटेनेंस पे ही है और मेरा वेट गेन भी नहीं होता है क्योंकि मैं हेल्दी खाना और GHAR KA KHANA ही खाती हूँ। अगर आपको अगर गेन भी करना है तो आप GHAR KA KHANA खा के भी गेन कर सकते हो और लॉस भी करना है तो आप GHAR KA KHANA भी खा सकते हो, लॉस कर सकते हो। सो, मेरा खाना पीना तो हो गया है। मेरा तबीयत कुछ ज़्यादा ठीक नहीं है, थोड़ा सा फीवर, थोड़ा सा खांसी है, खांसी थोड़ा नहीं कुछ ज़्यादा ही है। और ये मैं मेडिसिन ले रही हूँ। मैंने सोचा था मैं शूट तो नहीं करूँगी पर बहुत टाइम हो गया मेरा वीडियो आया नहीं था, काम तो करना ही है, सो मैंने कर लिया। और ये रहा मेरा छोटा छोटा बच्चा मेरा बिल्डिंग का, इसको मैं खाना देती हूँ। और ये देखो छोटा छोटा बेबी इसका हुआ है, कितना खूबसूरत माशाअल्लाह। सो, मैं दोपहर में खाना पीना होने के बाद मैंने सोचा थोड़ा सा स्किन केयर किया जाए, तो मैं फेस पैक लगा रही हूँ। एक्ने के लिए बहुत अच्छा होता है फेस पैक, जस्ट दस मिनट लगाना होता है, उसके बाद रिमूव कर दो, आपका स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और ग्लोई हो जाता है। सो ये मैं लगा रही हूँ और मैं थोड़ा बहुत मस्ती भी कर रही हूँ आप लोगों के साथ।
शाम के टाइम पे चाय नहीं पिया तो क्या ही पिया। चाय लवर जल्दी से कमेंट करके बताओ चाय किस किस को पसंद है। सो मेरा गर्मा गर्म चाय, उसके साथ मेरा रोस्टेड केलॉग्स, मैं ना मखाना भी खाती हूँ, रोस्टेड चना, मुड़मुड़ा, ये सारी चीज़ भी लेती हूँ, पर एक साथ सब नहीं, थोड़ा थोड़ा करके जब मेरा जो दिल करता है वैसा मैं ले लेती हूँ। और शाम के टाइम पे चाय तो मुझे चाहिए, चाय के बिना मेरा नहीं हो पाता है। दिन में पूरा दिन दो टाइम दे दो या फिर एक टाइम दे दो, पर चाय तो चाहिए चाहिए। I love चाय, क्योंकि चाय लवर हूँ ना। और चाय के साथ साथ मैं थोड़ा ऑफिस का काम कर रही हूँ, क्योंकि आप अगर प्राइवेट कंपनी में काम करते हो ना तो ये लोग आपको घर पे भी काम दे के भेजते हैं, और काम तो करना ही पड़ेगा। कुछ काम से मैं बाहर आई थी और आपको फ्रेश फ्रेश अगर जूस मिल जाए, इससे हेल्दी और क्या ही हो सकता है, तो मैंने अनार का जूस पी लिया। ज़्यादातर Dinner में मैं सैलेड या फिर सूप लेती हूँ, बहुत ही इजीली बन जाता है और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी रहता है। तो आज मैं बना रही हूँ चिकपी सैलेड, जो मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। उसके साथ साथ जितना भी वेजिस था मैंने कट कर लिया, जैसे टोमेटो हो गया, गाजर हो गया, खीरा हो गया, प्याज हो गया, आपके पास जो जो रहेगा अवेलेबल हो आप कट कर लो। उसके बाद मैंने थोड़ा थोड़ा हर्ब्स मिक्स कर लिया है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा रहता है। एंड थोड़ा थोड़ा जो मेयोनीज़ होता है वो भी मैंने ऐड कर लिया। जब भी मैं सबवे में जाती हूँ सैलेड में मेयोनीज़ यूज़ होता है, वही सारे मेयोनीज़ मैं घर पे भी यूज़ करती हूँ और बहुत ज़्यादा टेस्टी रहता है। थोड़ा सा रोस्टेड पीनट, रोस्टेड मैंने केलॉग्स और थोड़ा सा बीट मैंने ऊपर से डाल लिया और रेडी हो गया मेरा यम्मी सा टेस्टी सा मेरा Dinner रेडी हो गया। तो चलो अब Dinner करते हैं। Dinner के टाइम पे मेरे को मेडिसिन भी लेना है, क्योंकि अभी जो मैं बाहर गई थी, डॉक्टर के पास गई थी, तो डॉक्टर दिखा के आ गई है और मेरा मेडिसिन और थोड़ा सा बढ़ा दिया है, क्योंकि मुझे हल्का सा फीवर भी है इसीलिए। तो खाने से पहले जो एक मेडिसिन होता है वो मैंने ले लिया है। और गाइस बहुत ही टेस्टी बना है, आप लोग भी ट्राई करो, क्योंकि इतना सिंपल सा रेसिपी आप लोगों के साथ मैंने ऑलमोस्ट तीन जो मेरा मील था वो मैंने मॉर्निंग, इवनिंग, नहीं इवनिंग भी चाय पिया इवनिंग में, पर मॉर्निंग में लंच पे और Dinner मैंने आप लोगों के साथ रेसिपी SHARE किया ताकि आप लोगों को हेल्प मिल जाए। सो ऑलमोस्ट मेरा Dinner हो चुका है। उसके बाद भी मुझे मेडिसिन लेना था तो वो भी मेडिसिन मैंने ले लिया है। अब तो सच में बहुत ज़्यादा तबीयत ठीक नहीं लग रहा है। और गाइस मैंने ना अपना हेयर को कट कर लिया है, क्योंकि नीचे से मेरा हेयर ना बहुत ज़्यादा छोटा बड़ा छोटा बड़ा था, एक जैसा नहीं था, तो अच्छा नहीं लग रहा था। तो मैंने पूरा एक समान कर लिया था ताकि ग्रो हो तो पूरा एक ही लेंथ का हो, क्योंकि वैसे मुझे बहुत शौक है लॉन्ग हेयर का, बट एक समान हो तो अच्छा लगता है। और मैंने अपना चश्मा पहन लिया क्योंकि थोड़ा बहुत मुझे लैपटॉप में काम है इसलिए। उससे पहले मैं टॉम बाबू को उसके आईज़ में मैं ड्रॉप डाल रही हूँ क्योंकि उसको ठंडा लगे। और देखो बदमाश मक्खी पकड़ रहा है कैसे। सो, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा गाइस ज़रूर बताना। और सोने से पहले मैं थोड़ा बहुत वीडियो देखती हूँ और आप लोगों को मैं कुछ सुनाना चाहती हूँ, सुनो आप लोग।
एग्जाम्पल सात्विकता, कि जब तक आप खुद सात्विक नहीं हैं, सात्विक खाना नहीं खाते हैं, सात्विक लाइफस्टाइल नहीं जीते हैं, आई थिंक उससे रिलेटेड ज्ञान लोगों को देना मुझे मेरी लाइफ के लिए सही नहीं लगता। सो, मैंने जब पूरी तरीके से एक सात्विक लाइफस्टाइल स्टार्ट करी थी, स्पेशली जब मैं कथा में होती हूँ या मेरे सेशंस चलते हैं, तो अब जाके मुझे ऐसा लगता है कि मैंने सही किया, या अब जाके मैं लोगों को बोलती हूँ कि हाँ आपको ये लाइफस्टाइल लेनी चाहिए क्योंकि चेंजेस आते हैं, मुझ में आए हैं।
आई होप गाइज आप लोगों को समझ में आ गई है कि मैं आप लोगों को क्या बताना चाहती हूँ, क्या समझाना चाहती हूँ। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, what I eat in a day, तो ज़रूर बताना। वीडियो को LIKE कीजिए, SHARE कीजिए एंड SUBSCRIBE कीजिए। फिर मैं आप लोगों से मिलूँगी मेरा नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए बाय, लव यू। और मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, अब मैं सो जाऊंगी और टॉम बाबू का तो मस्ती चलती रहेगी। तो चलो कोई बात नहीं, खुश रहिए, हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन कीजिए और GHAR KA KHANA खाइए। बाय।